Hello friends, welcome to Nippon India silver ETF analysis. दोस्तों, हम लोग आज के वीडियो में सिल्वर बीस के ऊपर डिस्कस करने वाले हैं और दोस्तों ये वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है और उसी हिसाब से दोस्तों आप लोग वीडियो पूरा देखिएगा। दोस्तों पहले हम लोग फंडामेंटल एनालिसिस कर लेते हैं और उसके बाद टेक्निकल एनालिसिस करते हैं। दोस्तों आप लोग डेली चार्ट पे देख सकते हैं दिसंबर के थर्टींथ को सिल्वर 69 के पास था। उसके बाद दोस्तों कुछ ही दिनों के अंदर सिल्वर 73.50 तक गया और फिर से 73.5 के लेवल से सिल्वर अभी 69.80 के पास ट्रेड कर रहा है। और उसी हिसाब से दोस्तों आप लोग देख सकते हैं सिल्वर फिर से अपने स्ट्रॉन्ग सपोर्ट के पास आ गया है। दोस्तों अगर आप लोग टेक्निकल और फंडामेंटल के कॉम्बिनेशन के साथ सिल्वर में ट्रेड प्लान करते हैं तब जो है सिल्वर से बहुत ही अच्छा रिटर्न आप लोग एक्सपेक्ट कर सकते हैं। दोस्तों थर्टीन दिसंबर को फेड के चेयरमैन का कमेंट्री आया था और दोस्तों फेड के चेयरमैन का कमेंट्री डोविश था। दोस्तों जब भी फेड के चेयरमैन डोविश कमेंट्री करते हैं तब जो है डॉलर इंडेक्स में स्ट्रॉन्ग डाउनफॉल दिखता है और उसी हिसाब से गोल्ड और सिल्वर में स्ट्रॉन्ग अपमूव दिखता है। और उसी हिसाब से दोस्तों आप लोग देख सकते हैं थर्टीन दिसंबर को फेड के चेयरमैन के डोविश कमेंट्री के बाद सिल्वर में स्ट्रॉन्ग अपमूव दिखा और 69 के लेवल से सिल्वर 73.5 के लेवल तक गया। उसी हिसाब से दोस्तों अगर आप लोग 69 के लेवल पे बाय करते और 73.5 के लेवल तक टारगेट करते तब जो है आप लोगों को 8 परसेंट रिटर्न मिलता। और दोस्तों ये जो 8 परसेंट रिटर्न है आप लोगों को 8 दिन के अंदर ही मिल जाता। और दोस्तों अभी फिर से सिल्वर में करेक्शन दिख रहा है और इसका कारण भी फंडामेंटल ही है। दोस्तों लास्ट वीक यूएस का जॉब डेटा आया था और दोस्तों जॉब डेटा सिल्वर के लिए निगेटिव था और उसी हिसाब से सिल्वर में डाउनफॉल दिखा। दोस्तों जॉब डेटा के बाद इन्फ्लेशन डेटा आया था और इन्फ्लेशन डेटा भी सिल्वर के लिए निगेटिव था और उसी हिसाब से सिल्वर में फिर से डाउनफॉल दिखा। और दोस्तों इस वीक को फेड के ऑफिशियल के तरफ से कमेंट्री आया था और दोस्तों कमेंट्री हॉकिश था और उसी हिसाब से सिल्वर में फिर से डाउनफॉल दिखा। दोस्तों कल यूएस के तरफ से रिटेल सेल्स का डेटा आया था और दोस्तों रिटेल सेल्स का डेटा सिल्वर के लिए निगेटिव था और उसी हिसाब से सिल्वर में फिर से करेक्शन दिखा। और उसी हिसाब से दोस्तों आप लोग देख सकते हैं फंडामेंटल बेसिस पे कैसे सिल्वर अपसाइड से डाउनसाइड मूव किया। और दोस्तों अभी सिल्वर डेली चार्ट पे स्ट्रॉन्ग सपोर्ट के पास आ गया है।
और उसी हिसाब से दोस्तों अभी हम लोग 69 के लेवल से 75 और 76 के लेवल तक टारगेट कर सकते हैं। दोस्तों अगर आप लोग 69 से 70 के रेंज में बाय करते हैं और 75 से 76 के लेवल तक टारगेट करते हैं, तब जो है आप लोगों को 8 से 10 परसेंट का रिटर्न आने वाले समय में मिलने वाला है। और उसी हिसाब से दोस्तों 69 से 70 के रेंज में फ्रेश बाय पोजीशन सिल्वर में ऐड किया जा सकता है। और दोस्तों अगर आप लोगों ने हायर लेवल पे बाय किया है तब जो है आप लोग 69 से 70 के रेंज में एवरेज कर सकते हैं और फिर से हायर लेवल के लिए टारगेट कर सकते हैं। दोस्तों ये वीडियो सिर्फ एजुकेशनल पर्पस के लिए था और इसमें कोई भी बाय या सेल का रिकमेंडेशन नहीं है। और दोस्तों वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे व्हाट्सएप चैनल का लिंक दिया हुआ है, आप लोग लिंक क्लिक करके व्हाट्सएप चैनल ज्वाइन कर सकते हैं। आप लोग वीडियो के अंत तक हमारे साथ बने रहे, उसके लिए आप लोगों का धन्यवाद। Thanks for watching the video.